तो राजा का कर्तव्य है कि वह शूद्र का धन छीन ले। ये है आर्थिक अन्याय, राजनैतिक अन्याय और सामाजिक अन्याय। और ऐसा ना हो जाए कि ये दलित और बामन एक बराबर मान लिए जाएं कि मेहनत करने वाला नीच, आराम से बैठने वाला ऊंच, कि शूद्रों और मलेच्छों से हिंदू धर्म को मिलने वाली चुनौती का सामना करने के लिए हमने राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का गठन किया है। तो मंदिर बना पोते के टाइम में और तोड़ गया उसका दादा। तरह हिटलर ने 60 लाख यहूदियों का कत्ल किया, वही दलित भी है। तो इस शिक्षा से दलित, ओबीसी, आदिवासी ये बाहर हो जाएं। बलात्कार एक वॉर टूल है। महिलाओं से बलात्कार करते हैं सैनिक ताकि सामने वाले सेना का मन और समुदाय का मनोबल टूट जाए। अजीत डोभाल की मीटिंग के बाद 40 महिलाओं से एक गांव में बलात्कार किया सुरक्षा बलों ने। उनके स्तन निचोड़ कर देखे सिपाहियों ने कि तुम शादीशुदा हो कि नहीं, झूठ तो नहीं बोल रही हो। छत्तीसगढ़ की जेलों में आदिवासी हर महीने बड़ी तादाद में मरते हैं। एक करोड़ दस लाख लोग बिना लड़े मर गए। क्या भारत बिना लड़े मर जाएगा? तो वो कहेंगे ये लक्ष्मींद्र प्रकाश कोई और है और तेरे बाप का नाम कुछ और है, तू तो गया। एक बात और बताऊं, ये बड़े बड़े डिटेंशन सेंटर जो बना रहे हैं सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं बना रहे, हर थाने में एक एक संगी भी बैठेगा और वो ये बताएगा जी इसे तो भेज दो डिटेंशन सेंटर में, पढ़े हो हिंदू हो और मुसलमान हो तो खैर बिना सोचे समझे इन्हें तो भेजो ही भेजो। लेकिन ये जो हमारे हक में नहीं बोलता था, ये जो कम्युनिस्ट लोग थे, ये सारे जाएंगे। और जो हमारे पक्ष में नहीं है, ये लिबरल, ये डेमोक्रेट्स, इन्हें भी डाल लो नाम में थोड़ी बहुत। और इनका गुरु कौन है? इनका गुरु है हिटलर। हिटलर ने यही किया था। उसने कहा हमारा रोजगार ले रहे हैं यहूदी, ये हम पे बोझ है, अगर इन्हें मार दो तो हिट हमारा देश बिल्कुल स्वर्ग बन जाएगा। और यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स लिस्टें बनाते थे यहूदियों की, घर घर जाके उनको पकड़ते थे, डिटेंशन सेंटरों में रखते थे और उसके बाद उनको अंदर गैस चैम्बर में बंद करके जहरीली गैस छोड़ देते थे। इस तरह हिटलर ने 60 लाख यहूदियों का कत्ल किया।
और सिर्फ यहूदियों का नहीं किया, पचास लाख और लोगों का भी किया। वो कौन थे? वो थे कम्युनिस्ट, लिबरल्स, विरोधी, एलजीबीटी समुदाय, इनको भी मारा पचास लाख, एक करोड़ दस लाख लोगों का कत्ल किया उसने। और ये छुपी हुई बात नहीं है, इनके डॉक्यूमेंट्स में है आरएसएस वालों के कि हमें हिटलर से सीखना है राष्ट्रभक्ति, राष्ट्रवाद। अब ये सत्ता में है और ये छिपा भी नहीं रहे। जैसा अभी साथी ने कहा, इनका मिजाज देख लो। अगर मामला सिर्फ ये होता कि भाई बांग्लादेशियों को पकड़ना है तो इतना बड़ा प्रपंच करने की कोई जरूरत नहीं थी। आप गांव के प्रधान से बोल देते कि भाई तेरे गांव में कितने बांग्लादेशी हैं, उनकी सूची पास के थाने में दे दे, खत्म बात। लेकिन ये कह रहे हैं हर नागरिक को यह साबित करना पड़ेगा कि जब मैं बांग्लादेशी नहीं हूं, और यह तुम्हारी जिम्मेदारी है कि तुम साबित करोगे। और ना पैन चलेगा, ना आधार चलेगा, ना पासपोर्ट, ना राशन कार्ड, तेरे बाप के और दादा के रिकॉर्ड निकाल के ला, और ये भी साबित कर कि ये तेरा बाप था। तो भाई आसाम में तेरह लाख लोग बाहर हो गए, वो विदेशी हैं, बांग्लादेशी हैं क्या? पहली बात। दूसरी बात, क्या भारत में बांग्लादेशी सबसे बड़ी समस्या है? आपने अपनी जिंदगी में कोई बांग्लादेशी देखा हरियाणा में? देखा? मैंने तो पचपन साल का हो गया, मैंने तो आज तक कोई बांग्लादेशी देखा नहीं भारत में। ये इतनी बड़ी समस्या है। अच्छा, तीसरी चीज, दुनिया में कोई भी इंसान जो पैदा हुआ है वो नाजायज नहीं है। वो बॉर्डर के इधर पैदा हुआ या उधर पैदा हुआ, इसके आधार पर आप उसे, उसके साथ कोई दुर्व्यवहार नहीं कर सकते, कोई क्रूरता नहीं कर सकते, उसके साथ कोई अमानवीय हरकत नहीं कर सकते। ये अंतर्राष्ट्रीय नियम है, सामान्य नेचुरल जस्टिस है कि वो कहीं भी पैदा हुआ वो जायज है। इस दुनिया में उसे जीने, खाने, रोटी, पानी, रोजगार, हर चीज का हक है। वो चाहे बॉर्डर के इधर पैदा हो या इधर, इस पे उसका अख्तियार ही नहीं है। वो कहीं भी पैदा हो गया इंसान, आप उसे सजा नहीं दे सकते कि तू यहां क्यों पैदा हुआ, तुझे वहां पैदा होना चाहिए था, उसका अख्तियार नहीं है, तो आप सजा नहीं दे सकते। फिर लोग इधर से उधर क्यों जाते हैं? भाई क्या बांग्लादेश के लोग ही भारत में आते हैं? भारत के लोग कहीं नहीं जाते?
मैं अमेरिका गया, मुझे बहुत सारे लोग मिले भारत के जो अवैध रूप से वहाँ रह रहे हैं, गए थे टूरिस्ट वीजा पे और 20 साल से आए नहीं लौट के, कैश पे काम कर रहे हैं, कोई वर्क परमिट नहीं है, कोई वर्क वीजा नहीं है उनके पास। क्यों गए? क्योंकि भारत में गरीब थे वो, बेहतर मजदूरी की तलाश में गए कि परिवार ठीक से चल जाएगा। परिवार भी नहीं चल रहा, वो तो वहाँ से पैसा भेजते हैं, परिवार भारत में है, परिवार से दूर रह रहे हैं वो, कैंटरों के नीचे चैम्बर बना बना के भेड़ बकरी की तरह ठूस ठूस के हरियाणा के नौजवान, पंजाब के नौजवान, गुजरात के जा रहे हैं वहाँ, कनाडा में घुस रहे हैं, यूरोप में घुस रहे हैं। ये लोग क्या वहाँ आतंकवाद करने जा रहे हैं? क्या अमेरिका का धर्म परिवर्तन करने जा रहे हैं? क्या अमेरिका को हिंदू बनाने जा रहे हैं? ये जा रहे हैं रोजगार कमाने। बांग्लादेश की अर्थव्यवस्था कमजोर थी, भारत की अर्थव्यवस्था थोड़ी मजबूत थी, यहाँ की मजदूरी थोड़ी ज्यादा थी, वो आ जाते थे गरीब लोग, रिक्शा चलाते थे, घरों में बर्तन साफ करते थे, झाड़ू मारते थे। अब बांग्लादेश की अर्थव्यवस्था हो गई हमसे मजबूत। आज बांग्लादेश का टका 15 पैसे मजबूत हो गया। अब रिवर्स माइग्रेशन हो रहा है, अब भारतीय बांग्लादेश में घुस रहे हैं और इलीगल में घुस रहे हैं। अब वहाँ अगर आप एक रुपया कमाओगे तो भारत में आके 115 रुपए मिल जाएँगे आपको। तो अब रिवर्स माइग्रेशन हो रहा है। तो ये जो फैला रहे हैं कि बांग्लादेशी मुसलमान आके भारत के हिंदू धर्म के ऊपर खतरा पैदा हो रहे हैं, हमारी सुरक्षा के ऊपर खतरा पैदा हो गया और हमारे तो सारे संसाधन, हमारा तो सारा अनाज खा गए, हमारे तो रोजगार खा गए, ये सब झूठ है। बांग्लादेशी या पाकिस्तानी या अफगानिस्तानी या मुसलमान वहाँ से आकर भारत के लिए कोई खतरा नहीं है, ये कोई इशू ही नहीं है। नॉन इशू को सबसे बड़ा इशू बनाया गया है। असली मकसद, जैसा भाई जी ने कहा, जो असली बातें हैं कि आपकी शिक्षा को पूंजीपतियों के हवाले कर दिया गया कि तुम इसमें भी मुनाफा कमाओ, और शिक्षा को महँगा इसलिए भी किया गया कि भारत में जो गरीब है वही दलित भी है, तो इस शिक्षा से दलित, ओबीसी, आदिवासी ये बाहर हो जाएँ।
ये अनपढ़ रह जाएं ताकि सस्ते मजदूर बने रहें ये पूंजीपतियों के लिए। ये है मुद्दा। जैसे उन्होंने कहा चिकित्सा, चिकित्सा को प्राइवेटाइज किया जा रहा है, वो मुद्दा है। बेरोजगारी 45 सालों में सबसे ज्यादा है, वो मुद्दा है। मैं अभी छत्तीसगढ़ गया, छत्तीसगढ़ में एक गांव है जहां के 250 आदिवासियों को जेल में डाल दिया है, दो साल से एक भी पेशी भी नहीं हुई उनकी। मैंने पूछा, मैंने कहा ऐसा क्या कर दिया आप लोगों ने? तो बोले चलो जी आपको दिखाते हैं। एक खुरपी ली और मुझे लेके खेत में गए और एक खुरपी मारी खेत में, नीचे से लाल रंग के हीरे निकले। कहने लगे जी ये है वजह, ये हीरों के ऊपर नजर है इनकी, इसलिए सीआरपीएफ भर के यहां आदिवासियों, मतलब छत्तीसगढ़ में अजीत डोभाल गया और इसने वहां मीटिंग करी, राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार, और उसने कहा बहुत हो गया, अब असली पोजीशन हो जाना चाहिए जमीनों पे। और अंतर्राष्ट्रीय युद्धों में बलात्कार एक वॉर टूल है। महिलाओं से बलात्कार करते हैं सैनिक ताकि सामने वाले सेना का मन और समुदाय का मनोबल टूट जाए, क्योंकि जब आप पुरुषों की हत्या करते हैं तो और गुस्सा भड़क जाता है, लेकिन बलात्कारों से मनोबल टूट जाता है। भारत की पैरामिलिट्री फोर्सेस और पुलिस भारत के नागरिकों के साथ वही टैक्टिस इस्तेमाल करती हैं। अजीत डोभाल की मीटिंग के बाद 40 महिलाओं से एक गांव में बलात्कार किया सुरक्षा बलों ने, 28 महिलाओं से, 16, 12, 6। इतना ही नहीं, उनके स्तन निचोड़कर देखे सिपाहियों ने कि तुम शादीशुदा हो कि नहीं, झूठ तो नहीं बोल रही हो। एक जगह नहीं, अनेक जगह सारी रिपोर्टें हमने प्रकाशित करी। और ये मैं नहीं बोल रहा, मैं तो मानवाधिकार कार्यकर्ता हूं, कुछ भी बोल सकता हूं। भारत सरकार द्वारा स्थापित राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की रिपोर्ट है, उसकी वेबसाइट पे पढ़ लीजिए। वो रिपोर्ट कहती है कि कम से कम 16 महिलाओं के पास प्राइमा फेसी एविडेंस मौजूद है कि सुरक्षा बल के सिपाहियों ने उनके साथ बलात्कार किए इस देश के भीतर।